हेलो दोस्तों, जो आज का हमारा लेक्चर है वो है tissue Plasminogen Activator के ऊपर। Tissue Plasminogen Activator को समझने से पहले हम एक पॉइंट को समझते हैं, तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। जो हमारा शरीर है उसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं। इन ब्लड वेसल्स में अगर कोई डैमेज हो जाती है या कोई इंजरी आ जाती है तो वहाँ से ब्लड निकलने लगेगा। ठीक, इस केस में क्या होता है, हमारा जो ब्लड है उसके अंदर फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन पाई जाती है, वो एक्टिव हो जाती है और जो इसकी एक्टिव फॉर्म होती है वो फाइब्रिन होती है। ठीक, जब ये एक्टिव हो जाती है और फाइब्रिन में कन्वर्ट हो जाती है फाइब्रिनोजन, तो क्या होता है, ये फाइब्रिन जो प्रोटीन है ये जहाँ पे ब्लड वेसल्स डैमेज हुई है या इंजरी आ गई है उसमें वहाँ पर पहुँच जाती है। ये फाइब्रिन प्रोटीन वहाँ पहुँच कर ब्लड क्लॉट बनाती है, तो वहाँ से ब्लड निकलना बंद हो जाता है, यानी कि उस वेसल से ब्लड निकलना बंद हो जाता है। अगर ये ब्लड क्लॉट ज़्यादा बन जाए तो क्या होगा, तो जो हमारी ब्लड वेसल्स है वो ब्लॉक हो जाएगी, यानी कि उससे ब्लड की सप्लाई रुक जाएगी। इस केस में क्या होता है, इस केस में जो है ब्लड सप्लाई नहीं हो पाता हमारी ब्लड वेसल्स से, तो इस केस में tissue Plasminogen Activator का यूज़ होता है, क्योंकि tissue Plasminogen Activator उस ब्लड क्लॉट को ब्रेक डाउन करता है और जो हमारी ब्लड वेसल्स है उसका जो है उसमें ब्लड सर ब्लड का फ्लो फिर से चालू करवा देता है। तो यहाँ तक मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आया होगा कि tissue Plasminogen Activator क्या होता है। अब स्टार्ट करते हैं tissue Plasminogen Activator के ऊपर जो हमारे की पॉइंट है उन्हें समझना। तो जो हमारा पहला पॉइंट है वो है tissue plasminogen activator is a protease enzyme, यानी कि क्या है, tissue Plasminogen Activator एक प्रोटीएज एंजाइम है, यानी कि ये किसी भी प्रोटीन यानी कि प्रोटीन फाइब्रिन एक प्रोटीन है उसको ब्रेक डाउन करता है। ठीक, तो उसके लिए इसका यूज़ होगा। पहला पॉइंट ये हो गया आपका। और जो दूसरा पॉइंट है, this enzyme is found in all mammalian cell और मैमेलियंस। ठीक, यानी कि सभी मैमेलियन सेल में पाया जाता है। और जो तीसरा पॉइंट है, it is found in the very small amount in the human body. Human body में भी ये थोड़ा सा यानी कि स्मॉल अमाउंट में पाया जाता है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो यह है कि जो हमारे ह्यूमन बॉडी में tissue Plasminogen Activator पाया जाता है वो प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट कर देता है। ठीक, जो ये प्लाज्मिन है ये एक एक्टिव प्रोटीन है जो फाइब्रिन, जो अभी मैंने बताया था ना, फाइब्रिन प्रोटीन जो ब्लड क्लॉट बनाती है और हमारी ब्लड वेसल्स को ब्लॉक कर देती है, ये उस फाइब्रिन को ब्रेक डाउन करता है और जो ब्लड वेसल्स है उसमें उसे खोल देता है और ब्लड का फ्लो पहले की तरह चालू हो जाता है। ठीक है, तो इसका ये काम होता है। In medical science it is use in the treatment of coronary thrombosis. Tissue plasminogen activator का medical science में जो रोल है वो कोरोनरी थ्रोम्बोसिस डिसीज़ के ट्रीटमेंट में है। कोरोनरी थ्रोम्बोसिस एक ऐसी डिसीज है डिसीज़ है सॉरी जिसमें जो हमारी ब्लड वेसल्स है उसमें ब्लड क्लॉट जम जाते हैं और उन ब्लड क्लॉट को ब्रेक डाउन करने में tissue Plasminogen Activator का यूज़ होता है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। इसका एक और जगह रोल भी है, इसका यूज़ मायोकार्डियल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट भी किया जाता है, क्योंकि इसमें भी ब्लड क्लॉट वेसल्स में ही जम जाता है और उसे ही ब्रेक डाउन करने में भी tissue Plasminogen Activator का यूज़ किया जाता है। जो हमारा फर्स्ट टाइम है tissue Plasminogen Plasminogen Activator को जीन टेक एक कंपनी थी 1987 में इन्होंने सबसे पहले इसे डिस्कवर किया था और इसे बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से बनाया था। इसके बाद ये बायोटेक्नोलॉजी कंपनी द्वारा बनाया जा रहा है रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करके। अगर आप चाहते हो कि मैं इस प्रोसेस पर वीडियो बनाऊँ कि ये कैसे बनाया जाता है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो।